हेलो दोस्तों, सो आज मैं आपसे चर्चा करूंगा Youth Competition Times द्वारा प्रकाशित कंप्यूटर की बुक के बारे में। ये जो कंप्यूटर की बुक है इसमें 4800 से ज़्यादा प्रश्न दिए गए हैं और इनका लेवल बहुत ही अच्छा है। आप यहाँ देख सकते हैं L T, T G T, P G T, D S S S B, इन सभी एग्जामिनेशंस के लिए इसका यूज़ होता है। इसके अलावा जितनी भी आपकी एग्जामिनेशन है, चाहे स्टेट के एग्जाम हो, चाहे आपकी आ, कोई सेंटर के एग्जाम हो, जहाँ पे कंप्यूटर का सिलेबस आता है, उन सभी एग्जामिनेशंस के लिए ये बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें सवाल बेसिक से लेके हायर लेवल के दिए गए हैं और अगर आप इन 4800 प्रश्नों को अच्छी तरह कर लेते हैं तो आपका एग्जाम में सिलेक्शन पक्का है। कंप्यूटर वाले पार्ट में आप पूरे में से पूरे मार्क्स ला सकते हैं अगर आप इस बुक को अच्छे से प्रिपेयर कर लो। इसमें कुछ कुछ टॉपिक्स नहीं है, जैसे अगर आप एम एस ऑफिस पढ़ना चाहते हैं वो इसमें नहीं मिलेगा। बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये सब चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। आज मैं इस बुक का सेकंड चैप्टर पढ़ाऊंगा। फर्स्ट चैप्टर जो है इस बुक का है, मैं आपको दिखा देता हूँ इसको। ये देखिए, इस बुक का जो फर्स्ट चैप्टर है वो है डिजिटल लॉजिक। मैं इसको जूम करता हूँ, आपको अच्छे से दिख जाएगा। इस बुक का first chapter digital logic and circuits and discrete mathematics mathematical structures, ठीक है। तो डिजिटल लॉजिक, अभी मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ वो इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट के लिए बना रहा हूँ, तो उसमें डिजिटल लॉजिक के क्वेश्चंस इतने नहीं आएंगे। तो मैं आज जो आपको चैप्टर कराऊंगा वो कराऊंगा कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर, ठीक है। तो सेकंड चैप्टर मैं डायरेक्टली ओपन कर लेता हूँ। ये मैं एक ऐप के थ्रू बना रहा हूँ जिसका नाम है मैगजर ऐप। आप चाहें तो मैगजर ऐप के थ्रू इस बुक को परचेज कर सकते हैं। मैगजर ऐप की मंथली आपको एक पेमेंट करना होता है मंथली, उसके बाद आप इस बुक को एक्सेस कर सकते हैं। इस बुक की पीडीएफ नहीं है तो प्लीज़ मुझसे पीडीएफ के लिए मत बोलना, इसकी कोई पीडीएफ नहीं है, मैं डायरेक्टली ऐप के थ्रू पढ़ा रहा हूँ। तो हम स्टार्ट करते हैं विद the second chapter, और यहाँ पे दिख रहा है आपको सेकंड चैप्टर का नेम कंप्यूटर संगठन और वास्तुकला। मतलब देखो, इस बुक की खासियत ये भी है कि बाइलिंगुअल बुक है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ सकते हैं आप इसको, तो आपको वहाँ पे काफ़ी बेनिफिट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद the first question. मैं इसको जूम कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा है, which of the following file name extension suggest that a file is a backup copy, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है कि कौन सा आपका फाइल नेम है जो बैकअप कॉपी की तरह वर्क कर रहा है। यहाँ पे यहाँ पे जो एक्सटेंशन की बात हो रही है बेसिकली, ठीक है, तो डॉट बैक है ना, वो बैकअप फाइल को शो करता है। तो यहाँ पे जो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो जाएगा डी। इसका एक्सप्लेनेशन भी दे रखा है। देखो इस बुक में बहुत अच्छी बात मुझे जो लगती है, जो <clears throat> जो आपके क्वेश्चंस हैं उनके एक्सप्लेनेशन के साथ आंसर दिए गए। ओनली यहाँ पे ऑप्शन ही दे रखा है भाई डी सही है, डी के साथ ये भी दे रखा है कि अदर ऑप्शन उनके क्या मतलब है। तो देखो डॉट टी एक्स टी होता है, आप सभी को पता है, जब आप नोटपैड वगैरह में कोई फाइल सेव करते हो तो डॉट टी एक्स टी में सेव हो जाती है। डॉट कॉम जो होता है ये तो इंटरनेट में डोमेन नेम होता है। जो डॉट बेस, देखो जो बेसिक है ना, यहाँ पे बेसिक है एक लैंग्वेज का नेम है, बेसिक एक लैंग्वेज है, उसकी सोर्स फाइल, मतलब उसकी सोर्स फाइल है ना, उसका एक्सटेंशन है डॉट बैस।
और ये डॉट बैक ये होती है बैकअप फाइल। बैकअप फाइल क्या होती है, जिसको हम रिस्टोर कर सकते हैं, जिस ऐसी फाइल है जिसको हम भविष्य में यूज में लेना चाहते हैं तो उन फाइलों का हम बैकअप बना लेते हैं ताकि हम भविष्य में रिस्टोर करके उन सभी डेटा को वापस प्राप्त कर सकें, तो उसको बोलते हैं बैकअप फाइल। सेकंड क्वेश्चन पे हम आते हैं, what are the what are dot bash dot doc dot H T M L examples of. तो ये किसके एग्जाम्पल होते हैं, तो भाई ये इनको बोलते हैं एक्सटेंशन, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ये एक्सटेंशन के एग्जाम्पल है। तीसरे क्वेश्चन पे हम आते हैं, which of the following is not an image file extension. ठीक है, निम्न में से कौन सा इमेज फाइल एक्सटेंशन नहीं है, तो देखिए जो डॉट वेव होता है ना, तो वेव होता है ऑडियो फाइल, तो यहाँ पे जो है ये जो है ये ऑडियो फाइल है, ठीक है, ये होती है ऑडियो, तो ये याद रखना ऑडियो के लिए काम आता है ये। इसके अलावा ऑडियो की कौन कौन सी होती है, एम पी थ्री होती है आपकी, ये सब ऑडियो फाइल्स होती हैं। तो ये जो जे पी जी हो गया, पी एन जी हो गया और जी I F हो गया, ये सब आपकी होती है इमेज फाइल्स होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन भी दिख रहा होगा। आ, तो जे पी जी की देखो फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है, एग्जामिनेशन में फुल फॉर्म काफी पूछते हैं। तो फुल फॉर्म क्या है आपकी, joint photographic expert group. G I F क्या होती है, ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट, यहाँ पे एम ए टी आएगा। पी एन जी होती है पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, और फिर आपकी वेव होती है वेव ऑडियो फाइल फॉर्मेट, ठीक है। तो इसमें ये ऑडियो फाइल फॉर्मेट है, इसलिए इन, इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा, यहाँ पे दिख रहा है आपका आंसर। ऑल राइट, तो फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, the resolution of a dot matrix printer is measured in. तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले, देखो प्रिंटर मैंने ऑलरेडी कवर करा रखे हैं, आप चाहे तो मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, उसमें प्रिंटर्स वगैरह की मैंने अच्छे से बात कर रखी है। प्रिंटर हमेशा याद रखना एक आउटपुट डिवाइस होती है, स्कैनर जो होता है एक इनपुट डिवाइस होती है, प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है। तो इस चीज, इस फैक्ट को आप याद रखना, आपके बहुत से क्वेश्चन यहीं से सॉल्व हो जाएंगे। इनपुट आउटपुट डिवाइसेस से हर साल प्रश्न आते हैं, हर साल प्रश्न आते हैं। आप किसी भी कंप्यूटर एग्जाम को उठा के देख लो, हर बार उनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसमें जो आपका सही उत्तर होगा वो होगा डॉट्स पर इंच, ठीक है। डॉट्स पर इंच में जो है आपकी रेजोल्यूशन मापी जाती है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव पे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है, बैकग्राउंड कलर और effects applied on a document is not visible in. मैं आपको एक चीज बता दूं, ये क्वेश्चन जो है इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था 2018 इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट एग्जामिनेशन में, उसमें पूछा गया था पेज लेआउट के बारे में। तो दोस्तों ये चीज आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, वेब लेआउट कहाँ पे देख सकते हैं हम, प्रिंट लेआउट व्यू कहाँ पे देख सकते हैं, प्रिंट प्रीव्यू व्यू कहाँ पे देख सकते हैं, ये तीनों चीजें आपको पता होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। और इनसे हर साल क्वेश्चन आते हैं क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजिंग ऑप्शन है। देखो प्रिंट लेआउट और प्रिंट प्रीव्यू, यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन हो जाती है लोगों को कि किस में क्या होता है, तो इनके आपको अच्छे से प्रैक्टिस करके जानी है। तो मैं एक ऐसा करूँगा एम एस ऑफिस के लिए, जिसमें आपके एक्सेल और एम एस वर्ड और एम एस जो आपका पावर पॉइंट है, उन तीनों के बारे में एक कंबाइंड वीडियो बना दूंगा, जिसमें आपको बता दूंगा कि जो इंपॉर्टेंट कीज़ होती हैं, शॉर्टकट कीज़ हो गई या आपके जो इंपॉर्टेंट जिसमें होते हैं ना ऑप्शंस होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ताकि आपका एक मतलब होलिस्टिक प्रिपरेशन हो जाएगी। एम एस ऑफिस इस बुक के अंदर नहीं दे रखा, तो एम एस ऑफिस को आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा। आप चाहें तो मेरा वो वीडियो देख लेना, मैं कुछ ही एक दो दिन में उसको पोस्ट कर दूंगा, तो आपको वहाँ से हेल्प मिल जाएगी। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपको हो जाएगा प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट प्रीव्यू में देखो क्या होता है, प्रिंट प्रीव्यू पे आप जैसे डालोगे ना, एक पेज ऐसे ओपन हो जाता है, जो भी आपने वहाँ पे अप्लाई करा है उस पेज में दिख जाएगा, लेकिन अगर आप कुछ उसमें कलर वगैरह इफेक्ट वगैरह डालोगे वो इसमें नहीं दिखेगा, ठीक है। उसमें आपने किस तरह के फॉन्ट वगैरह इस्तेमाल करे वो सब दिख जाएंगे, ये कलर वलर नहीं दिखेंगे। तो उसमें प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन आता है। प्रिंट लेआउट, देखो प्रिंट प्रीव्यू को आप एडिट नहीं कर सकते, तो एडिटेबल नहीं होता, ये एडिटेबल होता है। जो बी वाला होता है ना प्रिंट लेआउट व्यू, तो प्रिंट लेआउट is editable, याद रखना ये भी प्रश्न आया हुआ है। Print layout is editable, print preview is non editable. आप प्रिंट प्रीव्यू के अंदर एडिट नहीं कर सकते, किसी भी आपका जो भी आपका डॉक्यूमेंट है उसका एडिट नहीं कर सकते, लेआउट के अंदर एडिट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये आ गया आपका सिक्स, छठा प्रश्न देखिए। In data processing, classifying, calculating, sorting and summarising data are connected with. तो डेटा किससे कनेक्टेड होता है देख लिया, अब इसमें ऑप्शन देख लेते हैं। तो ऑप्शन है capturing of input data, managing output result, manipulating of data. तो देखो इन सभी में जो आपका आएगा capturing of input data. Data processing का मतलब ये होता है पहले आपका डेटा इनपुट होना चाहिए फिर आउटपुट होगा। तो इसमें ये बोल रहा है कि आपको अगर आउटपुट शो करना है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपको इनपुट लेना पड़ेगा। बेसिकली इसका मतलब ये है, देखो डेटा प्रोसेसिंग में, in data processing classifying, calculating, sorting, summarising data are connected with. तो जब तक अगर आप कोई डेटा इनपुट ही नहीं करोगे तो क्या ये सब चीज़ें हो सकती है? नहीं हो सकती, ठीक है। तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा कैप्चरिंग ऑफ इनपुट डेटा। जब तक आप डेटा फीड नहीं करोगे सिस्टम में तब तक ये सारी प्रोसेसेस स्टार्ट नहीं हो सकती, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ए। तो इसका जो आपका सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, इनपुट डेटा कैप्चर करना। यहाँ पे आपको डिटेल भी दे रखी है, डेटा प्रोसेसिंग ये सब जो चीज़ें होती है इनपुट के बाद ही शुरू हो सकती है। चलिए सेवंथ क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, डेटा हैज टू बी, यहाँ पे ब्लैंक स्पेस है, before it can be converted into information. तो भाई डेटा को क्या करना पड़ता है, आपको क्या करना पड़ता है, डेटा को प्रोसेस्ड करना पड़ता है। यहाँ पे हिंदी मतलब इसका संसाधित। जब तक आप डेटा प्रोसेस्ड नहीं करोगे, उसको काम में लेने लायक नहीं बनाओगे, तो उसको सूचना नहीं बोल सकते। सूचना मतलब क्या होता है, इंफॉर्मेशन होता है प्रोसेस्ड डेटा। अगर हमने डेटा को प्रोसेस्ड कर लिया तो वो इंफॉर्मेशन बन जाती है, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन का डायरेक्ट कलेक्शन है, डायरेक्ट कनेक्शन होता है प्रोसेसिंग से। अगर आपने डेटा को प्रोसेस कर लिया तो वो इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट हो जाएगी। तो इसको ही, इसलिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा प्रोसेस्ड, संसाधित। तो चलिए हम चलते हैं अब हमारे एट्थ प्रश्न पे।
तो आठवां प्रश्न हमारे सामने है। देखिए आठवें प्रश्न में क्या बोला जा रहा है, बैकअप रेफर्स टू, बैकअप किसको रेफर करता है? तो बैकअप का मतलब देखो जॉब शेड्यूलिंग फेलियर ना, इस ये नहीं है, ये ऑप्शन नहीं हो सकता। Accumulation of programs in the memory, नहीं, इसका बैकअप से कोई मतलब नहीं है। Delays in production of output बिल्कुल दूर दूर तक नाता नहीं। देखो बैकअप का मतलब क्या होता है, बैकअप का मतलब होता है ऐसी फाइलें जो हम भविष्य में यूज़ करना चाहते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, अपने फोटोज़ का बैकअप ले लेते हैं ताकि हम उनको भविष्य में देख सकें। वैसे बैकअप किसी भी फाइल का हो सकता है। तो जब आप किसी भी फाइल का बैकअप बनाते हो तो उसको आप बाद में यूज़ कर सकते हो, उसको रिस्टोर कर सकते हो। तो बैकअप का सिंपल सा मतलब है किसी भी चीज़ को हम आ, सेव कर ले एक जगह पे और बाद में उसको यूज़ कर सके, रिस्टोर कर सके, बस इसका। तो इनमें से तीनों ही ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ सही उत्तर हो जाएगा D, none of the above. तीनों ही ऑप्शन गलत है, बैकअप तीनों ही नहीं होते, ये तीनों ही डिफरेंट चीज़ें हैं। तो हम देख लेते हैं इसका अगर डिस्क्रिप्शन आपको देखना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सूचना प्रौद्योगिकी में बैकअप या बैकअप लेने की प्रक्रिया, डेटा के प्रतियों के निर्माण। जैसा कि मैंने बताया डेटा को कॉपी करने के लिए हम बैकअप करते हैं ताकि उसको रिस्टोर कर सके बाद में यूज़ करने के लिए। अब हम आते हैं, देखो कैश मेमोरी जो है बहुत ही ज़्यादा फेवरेट, मतलब ये कहूँगा मैं फेवरेट फेवरेट क्वेश्चन बनते हैं। अगर आप आईबीपीएस की किसी भी एग्जाम को दे रहे हैं तो कैश मेमोरी से आपको एक न एक प्रश्न जरूर मिलेगा। पिछली बार जब इंफॉर्मेटिक असिस्टेंट का एग्जाम लगा था तो कैश मेमोरी से लगभग दो या तीन प्रश्न मिले थे और बहुत ही अच्छे लेवल के प्रश्न थे। उसमें पूछा था एल आर यू और एफ आर यू और एम आर यू, तीन चीज़ें दे रखी, तो उसमें डिफरेंस पूछा था। मैं कैश मेमोरी का ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, आप जो है डिस्क्रिप्शन में देख लेना, मेरे प्लेलिस्ट में देख लेना, वहाँ पे मैंने कैश मेमोरी का बना रखा है। कैश मेमोरी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको छोड़ना नहीं है इसको। इसमें से हर बार क्वेश्चन पूछते हैं, आप किसी भी एग्जाम को उठा के देख लो, कैश मेमोरी से क्वेश्चन मिलेगा आपको, और जित-, जिसमें भी आईबीपीएस का रोल रहता है। तो कैश मेमोरी में देखो तीन चीज़ें मैं आपको बता दूँ, एल आर यू पढ़ना है आपको, एल आर यू, एक पढ़ना एफ आर यू, ठीक है, एक आपको एम आर यू पढ़ना है, एम आर यू, ठीक है। दो तीन ये टर्म्स आपको ये अच्छे से पता होनी चाहिए। बाकी आपको देखना है इसमें एल वन कैश होती है, एल टू कैश होती है, ये सब भी आपको पढ़ना पड़ेगा। विकीपीडिया पे जाके देख लेना, अदरवाइज मेरी वो वीडियो देख लेना, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। इसमें देखो क्या बोल रहा है, कैश मेमोरी का प्रयोग निम्नलिखित डेटा। अब इसमें देख लो कौन कौन से ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है प्रोसेसिंग एंड इनपुट डिवाइस, दूसरा ऑप्शन आपका मेन मेमोरी सेकंड मेमोरी, ये, ये ठीक है। देखो कैश मेमोरी क्या करती है, एक ब्रिज बनाती है। किस किस के बीच में एक ब्रिज, मतलब एक, एक बांध, एक पुल की तरह कार्य करती है। किस किस के बीच में कैश मेमोरी काम करती है, मेन मेमोरी और प्रोसेसर के बीच में एक पुल की तरह कार्य करती है। तो यहाँ पे जो इसका सही उत्तर हो जाएगा D option, main memory and processor, इसके बीच में जो है कनेक्शन का कार्य करती है कैश मेमोरी। यहाँ पे अगर आपको डिटेल देखनी है तो यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें दे रखा है पूरा, स्क्रीनशॉट ले लेना इसका, अगर आप चाहो तो नोट्स बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अ, क्योंकि इसकी पीडीएफ मेरे पास नहीं है तो आपको स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा, या अगर आपको रिमेंबर करना, लर्न करना है तो डायरेक्टली कर लेना, नोट्स बना लो तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं होगी। ओके, चलिए हम चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि दे रखा है which of the following is our major type of computer chips. तो भाई कंप्यूटर चिप्स के मेजर टाइप कौन-कौन से हैं बताइए आप।
तो इसमें जो है आपकी प्राइमरी मेमोरी चिप और माइक्रो प्रोसेसर चिप दोनों ही सही उत्तर है, तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा आपका ए एफ बी दोनों, ठीक है, A and B both. This will be the right answer of this question. यहाँ पे देखा कंप्यूटर चिप्स कौन कौन सी होती है, देखो प्राइमरी चिप होती है और माइक्रो प्रोसेसर चिप दोनों ही इंपॉर्टेंट होती है, दोनों ही मुख्य चिप्स होती है कंप्यूटर की। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन राइट आंसर होगा इसका। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, what is the name of memory buffer which is used to accommodate a speed differential. ठीक है, तो स्पीड डिफरेंशियल को अकोमोडेट करने के लिए जो मेमोरी बफर यूज करते हैं उसका नाम क्या होता है। देखिए मैं फिर से बोल रहा हूँ, कैश मेमोरी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। देखो इसमें भी जो आपका सही उत्तर होगा कैश, कैश बफर बोलते हैं उसको। ठीक है, आपको ये सब चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए एक्चुअली कि ये एक्यूमुलेटर क्या होता है, स्टैक पॉइंटर क्या होता है, डिस्क क्या होती है, तो ये सब चीज़ें भी आप पढ़ लेना, ये आपका होमवर्क है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ पे पूरा दे रखा है इन्होंने मेमोरी रेफरेंस वगैरह, तो उसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी ये सब देखो डिस्क क्या होता है, दो चीज़ें होती है, एक तो सिस डिस्क, एक होता है सिस्क, एक होता है रिस्क। ठीक है, वो अलग चीज़ होती है, वो कंप्यूटिंग से रिलेटेड है। डिस्क यहाँ पे तो ओनली आपकी बात करें, आपकी जो जो आप यूज़ करते हो डिस्क डिवाइसेस उसकी बात करें, यहाँ पे जो आप हार्डवेयर यूज़ करते हो उसकी बात कर रहे हैं। अक्यूमुलेटर क्या होता है, देखो एक्यूमुलेटर बात करें हम तो अक्यूमुलेटर होता है जब भी आप कोई कैलकुलेशन करते हो, ठीक है, तो एक रजिस्टर होता है ये, जो उन, अगर आप डीप में पढ़ोगे ना, कभी मैंने इसके बारे में ऑलरेडी बता रखा है। एक्यूमुलेटर में क्या होता है, आपके जो लॉजिक होता है ना, एएलयू जो होता है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, उसके जो इंटरमीडिएट, जैसे मान लो कोई वो प्लस ऑपरेशन चला रहा है तो उसका जो रिजल्ट होगा ना वो एक्यूमुलेटर में स्टोर होगा। ये क्वेश्चन भी पूछा गया, एक्यूमुलेटर का यूज क्या होता है, तो एएलयू के जितने भी कैलकुलेशंस होती है उनके जो रिजल्ट्स होते हैं उनको ये स्टोर करके रखता है, और ये एक रजिस्टर होता है, याद रखना एक्यूमुलेटर is a register. और यहाँ पे मैंने बता दिया आपको इसका सही उत्तर कैश होगा। चलिए नीचे चलते हैं। A variant of dash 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 is called flash memory. तो भाई फ्लैश जो आ, किसका वेरिएंट होता है फ्लैश मेमोरी, तो यहाँ पे आपका जो सही उत्तर जो होगा ई प्रोम। देखो एक तो होता है ई प्रोम, ठीक है, एक होता है प्रोम का मतलब क्या होता है सबसे पी आर ओ एम, ठीक है, पी आर ओ एम का मतलब होता है, प्रोम का मतलब यहाँ पे जो दे रखा है, प्रोम मतलब होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ऐसी मेमोरी जिसको हम प्रोग्राम कर सकते हैं। अब देखो उसमें भी दो तरह की होगी, एक तो होगी इलेक्ट्रिकली इरेजेबल, मतलब जिसको एक विद्युत धारा प्रवाहित करके जिसको इरेज करा जा सके, एक मेमोरी होगी, अगर हम उसमें एक सर्टेन अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी उसमें डाल दे तो उस मेमोरी में जो डेटा होगा वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है, तो इलेक्ट्रिकली इरेजेबल बोलेंगे उसको, ई प्रोम बोलते हैं।
तो ई प्रोम जो है उसके अंदर, उसी के अंदर एक फ्लैश में ई प्रोम जो होता है एक फ्लैश मेमोरी का प्रकार होता है, ठीक है। ये आप इस तरह इसको याद कर सकते हैं। देखिए जो मेमोरीज होती है वो भी बहुत डिफरेंट टाइप की होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार इसको। तो ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये है कंप्यूटर मेमोरी की इमेज। इसमें कितने तरह की होती है, देखो एक तो होती है इंटरनल, एक होती है एक्सटर्नल। इंटरनल में क्या क्या आती है, आपकी रैम आती है, कैशे आती है, सिक्वेंशियल एक्सेस आता है, वर्चुअल आती है, रोम आती है। ये तो आपकी इंटरनल मेमोरी के टाइप्स हो गए। एक्सटर्नल में क्या कौन कौन सी आती है, सॉलिड स्टेट आती है, मैग्नेटिक और ऑप्टिकल। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, बहुत इंपॉर्टेंट ये डायग्राम है, इससे आपको समझ में आ जाएगी कि मेमोरी कितनी तरह की होती है और किस किस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं। देखो क्वेश्चन कहाँ कहाँ पूछे जा सकते हैं, एक तो आपसे ये पूछ सकता है भाई कि सॉलिड स्टेट होती है उसके टाइप्स बता दो, मैग्नेटिक और सॉलिड स्टेट में क्या अंतर होता है, पहले तो इनमें डिफरेंस पूछ सकता है। एक्सटर्नल की जितनी भी है उनमें डिफरेंस बताओ, इंटरनल और एक्सटर्नल में क्या डिफरेंस होता है ये पूछ सकता है। इंटरनल के अंदर जो इतनी सारी इन सब में आपस में क्या डिफरेंस है ये पूछ सकता है, ठीक है। इनमें भी सबसे इंपॉर्टेंट क्या क्या होता है, एक तो पूछता है रोम, रोम बहुत इंपॉर्टेंट, रोम के अंदर M ROM, P ROM, E P ROM और ई रोम, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रैम जो होती है उसके अंदर एस रैम, डी रैम होती है, इससे भी क्वेश्चन बन जाते हैं। एस रैम मतलब होता है स्टैटिक रैम, डी रैम मतलब डायनेमिक रैम, ठीक है, इससे भी क्वेश्चन। कैशे तो है ही बहुत इंपॉर्टेंट, कैशे का तो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि दो से तीन प्रश्न हमेशा पूछते हैं कैशे से, तो ये आपको करनी है। इसके अलावा एक्सटर्नल में मैग्नेटिक वगैरह ऐसे एक दो क्वेश्चन कभी आ सकते हैं, पर जनरली पूछे नहीं जाते, जनरली इंटरनल पे ज़्यादा ध्यान रहता है। एक्सटर्नल में जो पूछते हैं वो ये पूछ लेते हैं कि इनकी साइज़ क्या होती है, जैसे सी डी वी डी है ये कितना स्पेस जो है रखती है, इसमें कितना हम डेटा डाल सकते हैं, सीडी में कितना डेटा डाल सकते हैं, इस तरह के क्वेश्चन कई बार पूछे गए, तो वो आप थोड़ा देख लेना है कि इनकी साइज़ क्या होती है, इनमें कितना डेटा हम डाल सकते हैं, इनकी कैपेसिटी कितनी होती है, इस पर बेस्ड क्वेश्चन काफ़ी आए हुए हैं। और बेसिकली एक ये पूछते हैं कि जो आपकी मैग्नेटिक डिस्क होती है उसकी वर्किंग, वो वर्क कैसे करती है, उससे रिलेटेड भी एक दो क्वेश्चन आए हुए हैं एग्जामिनेशन में, तो वो भी आप देख लेना। और ये पूछते हैं कि इसमें स्पीड, स्पीड का पूछते हैं कि सबसे फास्ट कौन सी होती है, सबसे स्लो कौन सी होती है, इस तरह के प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो ये मेमोरी आप इस तरह इस डायग्राम को देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, नोट्स बना लो, तो आपको याद रहेगा हमेशा कि किस किस तरह मेमोरी का वर्क होता है और कौन सी फास्ट होती है, कौन सी स्लो होती है, इस तरह के प्रश्न पूछे गए। बाकी हम आगे देख लेंगे, इसमें अगर आ जाते हैं इस तरह के मेमोरी वाले क्वेश्चन तो हम सारे कवर कर ही लेंगे। तो ये आपका ट्वेल्थ वाला हो गया, इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। हाँ, memory buffer register M B R, इसके बारे में पूछ रहा है क्या होता है M B R. Is a hardware memory device which denotes the location in current instruction being executed. दूसरा ऑप्शन क्या दे रखा है, is a group of electrical circuits hardware that perform the intent of instructions fetched from memory. ठीक है, तीसरा ऑप्शन देखते हैं हम एक बार। तो इसका ऑप्शन थर्ड क्या दे रखा है, contains the address of the memory location that is to be read from और स्टोर्ड इनटू। या चौथा ऑप्शन है contains a copy of the designated memory location specified by the M A R after Read on the new contents of the memory prior to a write. तो देखो इसमें जो सही उत्तर होगा वो होगा डी ऑप्शन आपका। देखो एम बी आर क्या होती है, अब मैं इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा वरना ये वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा ऐसे तो। तो मुझे आपको बहुत सारे सवाल कराने हैं, तो आप थोड़ा डिटेल यहाँ से पढ़ सकते हो। आप जो भी मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ एक बार विकीपीडिया पर जाके थोड़ा थोड़ा उनके डेफिनेशन भी पढ़ लेना, आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखो मेमोरी बफर रजिस्टर यहाँ पे आप देख लेना, एक्सप्लेनेशन आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो इसका। मेमोरी बफर रजिस्टर को मेमोरी डेटा रजिस्टर भी कहते हैं, जो ये इंस्टेंट एक्सेस स्टोरेज में ट्रांसफर किए गए डेटा को स्टोर करने का काम करती है। और एम ए आर जो है आप अलग से पढ़ लेना। एम बी आर मतलब ये होता है जो भी आपका डेटा है वो इंस्टेंटली इसको जो भी ट्रांसफर किया है आपने उस डेटा को स्टोर करके रखती है। क्वेश्चन नंबर 14 पे आ जाते हैं। A typical data processing context where master files are updated to produce desired output known as, एक सामान्य डेटा प्रोसेसिंग संदर्भ जहां वांछित आउटपुट के उत्पादन के लिए मास्टर फाइल अपडेट की जाती है को जाना जाता है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो होता है ट्रांजैक्शन प्रक्रिया। ठीक है, अब देखो कुछ कुछ चीज़ें होती है आपको रटनी होती है। अब ये जो है डेफिनेशन है एक, ठीक है, इसको आपको रटना ही पड़ेगा, यहाँ पे कोई आपको समझने की जरूरत नहीं है, सिंपल सी याद है। कोई भी डेटा प्रोसेसिंग हो रही है, मास्टर फाइल्स अपडेट हो रही है, तो उसका मतलब है ट्रांजेक्शन प्रक्रिया हो रही है। Simple as simple as that, आपको रटना है, सिंपल आपको इसको रट के ही जाना है, कोई इसमें समझने की चीज़ नहीं है। जहाँ समझाने की जरूरत होगी वहाँ समझाऊंगा, जहाँ मैं जहाँ मैं बता दूँ उसको रटना है तो प्लीज़ उसको रट लेना, ज़्यादा दिमाग मत लगाना। तो इसमें ट्रांजेक्शन प्रोसेस होता है। देखिए अब क्या है, Personnel who design program operate and maintain computer equipment. एक ऐसा आदमी जो सारा काम करता है, डिजाइन करता है, किसी प्रोग्राम को बनाता है, मेंटेन करता है, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको भाई बोलते हैं प्रोग्राम, ओके सॉरी, प्रोग्रामर वो होता है जो ओनली प्रोग्राम लिखता है। इसमें जो दे रखा है ना उन्होंने, इसमें दे रखा है कि ओवरऑल जो सारे ही काम करते हैं उसको बोलते हैं, ये एक टर्मिनोलॉजी है पीपल वेयर, ठीक है, पीपल वेयर बोलते हैं जिसमें सारे ही काम करता है, जिसमें हार्डवेयर भी देखता है और सॉफ्टवेयर भी देखता है, उन सबको मेंटेन करता है, इसको पीपल वेयर बोलते हैं। मतलब एक ऐसा आदमी जो हर चीज़ कर सकता है कंप्यूटर से रिलेटेड, उसको बोलते हैं पीपल वेयर। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। In a CPU, the current value of program counter is saved in a special register called previous context register before the control transfer to the subroutine. Such a CPU cannot support. काफी अच्छा क्वेश्चन।